टेरर फंडिंग मामले में NIA और ATS ने एक बार फिर MadhyaPradesh में संयुक्त कार्रवाई की है। एक हफ्ते के भीतर यहां दूसरी बार PFI पर छापेमारी हुई। NIA और MadhyaPradesh पुलिस ने प्रदेश के 7 शहरों में छापेमारी की। ये छापेमारी भोपाल, इंदौर, उज्जैन, शाजापुर, श्यापुर, गुना, नीमच जैसे शहरों में छापे मारकर NIA और एमपी ATS ने 21 से ज्यादा संदिग्धों को हिरासत में ले लिया है। गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने इस कार्रवाई की पुष्टि की।
सरकार कार्रवाई MadhyaPradesh सरकार कर रही है। MadhyaPradesh ATS ने भी कई जगह।
4 नहीं, ये पुलिस की कार्रवाई है। MadhyaPradesh पुलिस ने 8 जिलों के अंदर 21 लोगों को पकड़ा है। जो पिछले सप्ताह में 3 इंदौर, 1 उज्जैन के पकड़े गए थे, उन्हीं से पूछताछ में ये लिंक मिली थी पदाधिकारियों की, सहयोगियों की, और ऐसे 8 जिलों के अंदर 21 लोगों को पकड़ा है।
इससे एक हफ्ते पहले NIA ने प्रदेश के इंदौर और उज्जैन में छापेमारी की थी, जिसमें PFI के 4 सदस्यों को हिरासत में लिया गया था। अब सोमवार देर रात भोपाल, इंदौर, उज्जैन समेत अन्य ठिकानों पर छापेमारी हुई है। इंदौर से सईद टेलर, दानिश गौरी, तौशीफ छिपा, यूसुफ वसीम को गिरफ्तार किया गया। इंदौर से 8 संदिग्धों को पकड़ने के लिए छापेमारी की गई थी। इसमें से 3 हाथ अभी तक नहीं लगे। उज्जैन के महीदपुर से 4 संदिग्धों को पकड़ा गया है। नीमच से 2 और शाजापुर से 4 लोगों को हिरासत में लिया गया है। जानकारी के मुताबिक पूरे प्रदेश में 35 से ज्यादा लोग एजेंसियों की निगरानी में थे। NIA ने बुधवार को MadhyaPradesh के इंदौर से 3 और उज्जैन से 1 PFI के पदाधिकारी को गिरफ्तार किया। जानकारी के मुताबिक प्रदेश में कट्टरपंथी विचारधारा के प्रचार प्रसार के लिए युवाओं को पैसे का लालच देकर जोड़ा जाता था। हर व्यक्ति को महीने में 7 से 40 हजार रुपए तक दिए जाते थे। ये पैसे सीधे खाते में ट्रांसफर किए जाते थे, जिसे प्रचार प्रसार के लिए साहित्य तैयार करने, बंटवाने और ट्रांसपोर्टेशन पर खर्च किया जाता था। आरोपियों का मकसद देश के कई लोगों को भड़काकर भारत में इस्लामिक शरिया कानून लागू करना था, जिसके लिए दूसरे राज्यों से PFI के सदस्य आकर MadhyaPradesh में बड़ी संख्या में लोगों को जोड़ने का काम कर रहे थे, जिसकी जानकारी पर NIA जगह-जगह छापेमार कार्रवाई कर रही है।